Hello guys, welcome back to my channel and मैं हूं प्रीति। सो, आज का जब वीडियो होने वाला है वो बहुत ही requested video है। बहुत सारे लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि स्किन पे एलर्जी हो रही है, स्किन में इचिंग हो रही है, खुजली हो रही है और बहुत ज़्यादा ड्राइनेस आ गई है, जिसकी वजह से उन्हें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो। बहुत सारे लोगों के कमेंट आए बट हर किसी का पढ़ना नहीं, मतलब कमेंट के थ्रू मैं सोल्यूशन नहीं बता सकती, इसलिए मैंने ये वीडियो आज का बनाया है। सबसे पहला कमेंट आया है अनुज यादव का, हेलो मैम, मेरे को फेस पर बहुत प्रॉब्लम हो रही है, बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है, तो कोई कोई आसान सा ट्रीटमेंट बता दीजिए। दूसरा कोई साजिद हुसैन सर है, उन्होंने कराया है कि मैम मेरे चेहरे पर अजीब सी जलन होती है और स्किन निकल रही है। तीसरा किरण मालिया ने भेजा है कि एलोवेरा सूट नहीं होता मैम, बहुत ज़्यादा ईचिंग और जलन। हर किसी का कमेंट का रिप्लाई नहीं कर सकती, लेकिन जिन्होंने जिनके मेरे को आजकल के दिख रहे हैं कमेंट, उनका मैं आपको बता देती हूँ कि ये मोस्टली हर किसी को प्रॉब्लम हो रही है। जिन लोगों के कमेंट आए कि फेस पे ईचिंग होना, जलन होना, खुजली होना और एलोवेरा सूट नहीं होता है। तो एलर्जी होने के ना बहुत से बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, बहुत सारे कारण हैं, जैसे कि पॉल्यूशन, प्रदूषण की वजह से सबसे ज़्यादा धूल मिट्टी की वजह से हमारी स्किन में एलर्जी होती है। जिन लोगों की सेंसिटिव स्किन होती है उन्हें जल्दी से इफेक्ट करती है ये चीज़ें। सेकंड है आपका अगर खान पान सही नहीं है तो उस, उस वजह से भी आपकी स्किन में एलर्जी प्रॉब्लम होती है। तो इससे बचने के लिए मैं आपके साथ कुछ टिप्स और ट्रिक्स शेयर कर रही हूँ, जिन्हें आप अगर कंटिन्यू follow करते हैं, डेली वे में follow करते हैं, तो आपको 100% अच्छा result मिलेगा। और अगर उसके बाद भी आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप किसी अच्छे से डॉक्टर के पास जाइए और दिखाइए।
अगर आपके फेस में रेडनेस आ रही है या खुजली हो रहा है या बहुत ज़्यादा ड्राइनेस आ रही है, फेस बहुत ज़्यादा ड्राई रूखा हो रहा है, तो आपने कुछ नहीं करना है, आपने रॉ मिल्क लेना है यानी कच्चा दूध, और उसे फ्रिज में रख दीजिए आधा घंटे के लिए। जब अच्छे से ठंडा हो जाए उसे निकालना है और उसमें कुछ बूंदें आपने गुलाब जल यानी रोज़ वाटर की ऐड करनी है और इसे आपने अपने ऑल ओवर फेस पे अच्छे से रुई की हेल्प से अप्लाई करना है। इससे क्या होगा कि आपका जो फेस में ड्राइनेस आई है, रूखापन, वो ख़त्म हो जाएगा। आपके फेस का जो रेडनेस है वो भी ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि उस दूध अच्छा नरिशमेंट उसे देगा, मॉइस्चराइज आपकी स्किन को करेगा और जो गुलाब जल की जो ठंडक है वो आपके फेस के रेडनेस को कम करेगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और दिन में इसे दो बार, मॉर्निंग और इवनिंग में ट्राई करें। सेकंड जो है, अगर आपको एलोवेरा जेल सूट नहीं होता है तो आपने एलोवेरा जेल लेना है। आपने सिर्फ एलोवेरा जेल अप्लाई नहीं करना है। अगर आपको घर का एलोवेरा जेल सूट नहीं होता है, कभी-कभी किसी को घर का एलोवेरा जेल सूट नहीं होता है, तो आप मार्केट का ले सकते हैं। उसमें आपने दो विटामिन ई के कैप्सूल ऐड करने हैं। अगर आपने तीन चम्मच एलोवेरा जेल लिया है तो दो विटामिन ई के कैप्सूल ऐड कीजिए। इससे आपके फेस का जो रूखापन है वो भी ख़त्म हो जाएगा और आपके फेस में जो एलर्जी हो रही, खुजली हो रही है, वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। और अगर आपके फेस पे एलोवेरा जेल सूट होता है तो आप सिर्फ एलोवेरा जेल ही अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, रूखी है, तो आपको एलोवेरा जेल में या तो आप विटामिन ई के कैप्सूल ऐड कीजिए या आप इसमें स्वीट आमंड्स ऑयल यानी बादाम का तेल भी इसमें ऐड कर सकते हैं या आप जैतून का तेल इसमें ऐड कीजिए और उसके बाद अपने फेस पे अप्लाई करेंगे मॉर्निंग या नाइट में तो आपको काफ़ी हद तक अपने फेस की ड्राइनेस में फ़र्क दिखेगा और आपके स्किन में जो खुजली, रैशेज़, एलर्जी प्रॉब्लम हो रही है वो काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। तो आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें, आपको डेफिनेटली बहुत अच्छा डिफरेंस देखने को मिलेगा। और अब मैं आपको बताऊंगी कुछ टिप्स जो आपने डेफिनेटली फॉलो करने हैं।
जितने भी लोगों की स्किन में खुजली होती है या बहुत ज़्यादा ड्राइनेस आ रही है, छिलके निकल रहे हैं, तो उसका एक ही रीज़न है कि आपकी स्किन डिहाइड्रेट है। तो सबसे पहले आपने उसे हाइड्रेट करना है। उसके लिए आपने कम से कम दिन में 10 गिलास पानी कम से कम पीना ही है। इससे जो है आपको कुछ ही दिन में अपनी स्किन में खुद ब खुद इम्प्रूवमेंट दिखने को मिलेगा, तो इसे ज़रूर ट्राई करना है। सेकंड जो है, जब भी आप घर से बाहर निकले एस पी एफ ज़रूर लगाना है। एस पी एफ यानी सन प्रोटेक्शन फैक्टर, ये ज़रूर आपने अप्लाई करना है अपने फेस पे। आप लोटस का यूज़ कर सकते हैं, मार्केट में बहुत अच्छे अच्छे एस पी एफ आपको मिलेंगे, या आप डॉक्टर की सजेशन से भी इसे परचेज़ कर सकते हैं, लेकिन एस पी एफ ज़रूर लगाना है। थर्ड जो है, जब भी बाहर निकले घर से, आपकी सेंसिटिव स्किन है तो इसलिए आपने अपने फेस को अच्छे से कॉटन के स्कार्फ से अपने फेस को अच्छे से कवर कर लीजिए, ताकि आपके फेस पे सूरज की जो है किरणें एकदम से इफेक्ट ना करें आपके फेस को गलत। तीसरा जो है, अपने फेस पे बार बार हाथ मत लगाइए। अगर आपको इचिंग हो रही है, कोई भी प्रॉब्लम है, बार बार फेस पे हाथ नहीं लगाना है, इससे भी आपका इन्फेक्शन बढ़ता है। फोर्थ जो है, जो कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप जो भी साबुन या फेस वॉश यूज़ कर रहे हैं उसे बंद कर लीजिए कुछ टाइम तक, क्योंकि साबुन और साबुन यूज़ करने से आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेट हो जाती है, रूखी हो जाती है, जिससे आपके फेस पे बहुत ज़्यादा खुजली होने लगती है, मतलब खुजली होना बढ़ जाता है। तो आप इसको बिल्कुल स्किप कर लीजिए। आप नॉर्मल वाटर से अपने फेस को वॉश कर लीजिए और कभी कभार आप जैसे बेसन लीजिए हाथ में, उसमें हल्का सा में हल्का सा दूध ऐड कीजिए और उससे अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लीजिए, बहुत ही अच्छा क्लीन आपका फेस हो जाएगा। नेक्स्ट जो है, अपने फेस को दिन में कई बार नॉर्मल वाटर से धुलें, जिससे कि आपके फेस पे जो भी डर्ट इम्प्योरिटी चिपकी होगी वो अच्छे से निकल जाएगी, बट फेस वॉश यूज़ नहीं करना है आपने। और सबसे जो इम्पॉर्टेंट थिंग है वो है कि आपने अपने फेस पे एलोवेरा जेल अप्लाई करना है। जिन लोगों को एलोवेरा जेल सूट नहीं होता है वो डायरेक्टली एलोवेरा जेल को यूज़ ना करें। नेक्स्ट जो है वो है कि खाने में आपने खट्टी चीज़ों का यूज़ नहीं करना है, जैसे अचार, नींबू, ये चीज़ें आपने थोड़ा कम करनी है, जिससे कि आपकी, आपको एलर्जी फेस में जो हो रही है उससे काफ़ी राहत मिलेगा आपको। तो ये था मेरा आज का वीडियो। I hope ये आपके लिए हेल्पफुल हो। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, डेफिनेटली आपको फ़र्क दिखेगा। अगर आपको इससे भी फ़र्क नहीं पड़ रहा है ये सब करने के बाद भी, तो किसी अच्छे से स्किन डॉक्टर के पास दिखाइए और इसका इलाज कराइए। तो ये था मेरा आज का वीडियो। I hope आप, अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में, मेरे चैनल को एक लाइक कीजिए और मिलते हैं मेरे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।